दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज इस वीडियो में हम अखरोट के कुछ खास नायाब अद्भुत नुस्खों के बारे में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों हमारे ऋषि विद्वानों ने तैयार किए गए अनेकों अखरोट के नुस्खों के बारे में हमें जानकारी दी है। दोस्तों जिनका स्थानीय लोग ग्राम देहात के लोगों में आज भी खूब चलन है, इसका वे खूब प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं कुछ खास प्रयोगों के बारे में। दोस्तों अखरोट गिरी को बारीक पीसकर चेहरे पर लगाने से, उसका लेप लगाने से चेहरे की झाइयाँ, कालापन, क्रांतिहीनता का नाश हो जाता है और चेहरे पर रौनक लौट आती है। वहीं दोस्तों अगर लकवा, फालिज आदि वात रोगों की परेशानी है तो अखरोट गिरी का नियमित अदरक रख के साथ, अदरक चूर्ण के साथ सेवन कराने से लाभ मिलता है और परेशानी भागने लगती है। वहीं दोस्तों अगर मूत्र या मल के साथ वीर्य निकलता है, तार बनता है, प्रमेह की परेशानी है, धात की परेशानी से परेशान है तो अखरोट गिरी 50 ग्राम, छुहारे बीज निकाले गए 40 ग्राम, बिनोला जो कपास का बीज होता है उसकी गिरी 10 ग्राम, सभी को पीसकर देसी घी में भूनकर उसमें मिश्री का चूर्ण 130 ग्राम मिलाकर रख लें। फिर दोस्तों इस चूर्ण को 20-20 ग्राम की मात्रा में सुबह दूध के साथ खाने से बहुत लाभ होता है और शरीर शक्ति, स्फूर्ति, क्रांति से भर जाता है। दोस्तों कमजोरी भाग खड़ी होती है और शरीर में ताकत लौटने लगती है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने अखरोट के कुछ खास नायाब नुस्खों के बारे में बात की। दोस्तों नुस्खे भले ही छोटे हों लेकिन बहुत गुणकारी हैं। ग्राम देहात में क्षेत्रीय लोगों में इनका आज भी खूब चलन है, इनका खूब प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों प्रयोग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। दोस्तों अगली वीडियो में फिर मिलते हैं एक और अद्भुत जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।